gta 5 एक ऐसी गेम है जिसने अपने लॉन्च के बाद गेमिंग इंडस्ट्री को पूरी तरीके से हिला के रख दिया था। गेम ने तोड़ सेल की थी, अब तक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और अगर आपने ये गेम नहीं खेली है तो आपको ज़रूर ये गेम खेलनी चाहिए। इसलिए आज हम gta 5 की स्टोरी के बारे में डिस्कस करेंगे और मैं आपको इसकी पूरी स्टोरी एक्सप्लेन करूँगा। तो होती है प्रेजेंट डे से 9 साल पहले नॉर्थ यैंकटन के एक बैंक रॉबरी से, जहाँ पे तीन दोस्त मिलकर एक बैंक लूट रहे होते हैं, माइकल, ट्रेवर और ब्रैड। लेकिन अचानक वहाँ पे पुलिस आ जाती है और तीनों पर हमला कर देती है। लेकिन वो तीनों वहाँ से बैंक लूट के भागने की कोशिश करते हैं, जिसके लिए उनका एक दोस्त बाहर गाड़ी लेके इंतजार कर रहा होता है। पर भागने के दौरान पुलिस उसको गोली मार देती है और उनका गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद ब्रैड, माइकल और ट्रेवर गाड़ी से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन पुलिस स्नाइपर माइकल और ब्रैड को शूट कर देती है, लेकिन ट्रेवर वहां से अपनी जान बचा के भाग जाता है। थोड़े टाइम बाद हम देखते हैं कि ग्रेवयार्ड में माइकल का फ्यूनरल होता है, लेकिन एक्चुअल में माइकल ग्रेवयार्ड के बाहर से सब कुछ देख रहा होता है और माइकल जिंदा होता है। पर एक्चुअल में सबको ये लगता है कि माइकल कि माइकल मर चुका है, यहाँ तक कि ट्रेवर को भी कि माइकल मर चुका है और ब्रैड को पुलिस ने पकड़ लिया है। इसलिए ट्रेवर ब्रैड को भी जेल में लेटर्स लिखता था। जिसके बाद हम देखते हैं प्रेजेंट डे में माइकल एक साइकेट्रिस्ट से सलाह ले रहा होता है अपनी फैमिली की आपसी लड़ाई को लेके, और हमें पता चलता है कि माइकल टाउनली ने अपना नाम चेंज करके माइकल डिसेंटा रख लिया है। और पता चलता है कि माइकल ने ही नॉर्थ यैंकटन बैंक की रॉबरी के बारे में पुलिस को बताया था, जिसके बदले माइकल ने एफआईबी, जो रियल वर्ल्ड की एफबीआई से लिया गया है, से एक डील की थी, जिसके बदले एफआईबी माइकल और उसकी फैमिली को लॉस सैंटोस में अपनी सिक्योरिटी में शिफ्ट होने में मदद करेगी। एंड इन सब में एफआईबी का एक बड़ा ऑफिसर डेव नॉर्टन माइकल की पूरी हेल्प करता है और माइकल के पिछले सारे क्रिमिनल रिकॉर्ड को हटाने का वादा भी करता है। इन सब के बाद माइकल फ्रैंकलिन से मिलता है, जो कि एक छोटा मोटा चोर होता है और माइकल से जॉब के लिए कहता है। और एक दिन अचानक कुछ किडनैपर माइकल के बेटे को उसकी बोट के साथ किडनैप करके ले जा रहे होते हैं और माइकल के बेटे की जान बचाने में फ्रैंकलिन उसकी मदद करता है, जिसके बाद माइकल और फ्रैंकलिन के आपसी रिश्ते और गहरे हैं। वो घर दरअसल कोच का नहीं बल्कि एक पावरफुल गैंग लीडर मद्राजो का होता है, जो कि एक ड्रग माफिया है। मार्टिन मद्राजो माइकल को उसका नुकसान चुकाने के लिए धमकी देता है और माइकल को मजबूरन पैसे का इंतजाम करने के लिए अपनी पुरानी क्रिमिनल लाइफ में वापस आना पड़ता है। और पैसों का इंतजाम करने के लिए माइकल अपने पुराने दोस्त लेस्टर से मिलता है। माइकल और लेस्टर एक ज्वेलरी शॉप रॉबरी प्लान करते हैं, जिसमें फ्रैंकलिन को भी शामिल किया जाता है और सक्सेसफुली वो शॉप लूट लेते हैं और कुछ दिनों तक छुपे रहते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं दूसरी तरफ डेजर्ट ऑफ ब्लेन काउंटी में ट्रेवर, जो अब तक जिंदा होता है। ट्रेवर जीटीए का सबसे डेयरिंग और फनी कैरेक्टर है और बहुत गुस्से वाला भी। ट्रेवर गन्स और वेपन का बिजनेस करता है और बिजनेस में अपना कंपटीशन खत्म कर रहा होता है, जिसके लिए ट्रेवर अपने बहुत सारे दुश्मन बना लेता है और इसीलिए ट्रेवर चाइनीज गैंगस्टर से भी अपनी दुश्मनी मोल ले लेता है। और एक दिन ट्रेवर ज्वेलरी शॉप रॉबरी की न्यूज सुनता है और उसको शक होता है कि ये काम माइकल का ही हो सकता है ट्रेवर अपने राइट हैंड वेड से माइकल का पता लगाने को कहता है। वेड माइकल की सारी जानकारी ले लेता है और ट्रेवर को बता देता है कि माइकल लॉस सैंटोस में ही रह रहा है और उसने अपना सरनेम भी चेंज कर लिया है, जिसके बाद ट्रेवर माइकल से मिलने लॉस सैंटोस पहुँच जाता है। ट्रेवर माइकल को ढूंढ लेता है और माइकल के घर पहुँच जाता है और इतने सालों के बाद माइकल ट्रेवर को देख के शौक हो जाता है। इन्हीं बीच माइकल की फैमिली से माइकल के रिश्ते और बिगड़ने लगते हैं और माइकल को छोड़ के चले जाते हैं। पर फ्रैंकलिन लेस्टर के साथ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू रखता है और वाइनवुड हिल्स पर एक मेंशन ले लेता है और हाई प्रोफ़ाइल लाइफ शुरू कर देता है। पर वो अपने खास दोस्त लमार के साथ स्ट्रीट गैंग एक्टिविटीज़ में एक्टिव रहता है और साथ ही साथ ट्रेवर भी अब लॉस सैंटोस में ही रहकर अपना बिज़नेस को एक्सपेंड करता है, जिसके लिए Trevor government security weapon contractor company में चोरी करता है, जो कंपनी है मैरी वेदर। इन सब के बाद डेव नॉर्टन, जिसने पहले माइकल की हेल्प की थी और साथ में एक और FIB officer Steve Haines, Michael और ट्रेवर को अपने कुछ इलीगल काम करने के लिए फोर्स करते हैं और उन दोनों को कहते हैं कि इन सब काम में जो भी पैसा चाहिए वो भी तुम ही अरेंज करो। और पैसों का अरेंजमेंट करने के लिए अब माइकल डेविन वेस्टन से मिलता है, जो कि एक बहुत बड़ा बिलियनर होता है। डेविन वेस्टन माइकल को सोलमैन फ़िल्म स्टूडियो भेजता है, क्योंकि माइकल को भी प्रोड्यूसर बनने का बहुत शौक होता है। जहाँ माइकल फ़िल्म प्रोड्यूसर बन तो जाता है, पर वेस्टर्न माइकल के साथ फ्रॉड करके उसकी फ़िल्म को बंद कर देना चाहता है, ताकि फ़िल्म के इंश्योरेंस का पैसा ले सके। इसलिए वेस्टर्न की सेक्रेटरी मॉली फ़िल्म को लेकर वहाँ से भागने की कोशिश करती है, पर माइकल मॉली का एयरपोर्ट तक पीछा करता है, जहाँ एक्सीडेंटली मॉली प्लेन के इंजन में आके मर जाती है, जिसके बाद वेस्टर्न और माइकल के बीच दुश्मनी हो जाती है। और ये सब खत्म होने के बाद Martin Madrazo, the drug dealer, Michael को कांटेक्ट करता है, क्योंकि मार्टिन का कोई दूर का कजन मार्टिन की कुछ सीक्रेट फाइल्स को कोर्ट में एविडेंस की तरह पेश करने वाला था, जिससे मार्टिन को खतरा हो सकता था। इसलिए मार्टिन ट्रेवर और माइकल को वो सीक्रेट फ़ाइल उसको वापस लाने को कहता है। ट्रेवर और माइकल मार्टिन के उस कजन का प्लेन क्रैश करवा के वो फ़ाइल हासिल कर लेते हैं, पर फ़ाइल रिटर्न करने के लिए ट्रेवर मार्टिन से पैसे मांग को एक रॉबरी प्लान करने को कहते हैं। फ्रैंकलिन भी रॉबरी में माइकल और ट्रेवर को ज्वाइन करता है और तीनों मिलकर एक बार फिर से एक बैंक लूट लेते हैं। ट्रेवर को मैरीवेदर कंपनी के कुछ और आइटम्स लूटते समय एक बहुत वैल्यूएबल आइटम मिलता है, जो इतना कीमती होता है कि ट्रेवर और माइकल की मार्टिन से दुश्मनी को खत्म कर सकता है, इस लौटाने को कहता है। इसके बदले माइकल ट्रेवर से कहता है कि वो अपने ह्यूज प्लान यूनियन डिपॉजिटरी को लूटने पर काम कर सकते हैं, जो इन दोनों का अब तक का सबसे बड़ा प्लान था। जिसके बाद ट्रेवर लौट जाते हैं, जहाँ माइकल अपनी फैमिली को मना के सबको वापस ले आता है। एक दिन ट्रेवर माइकल से ये पूछता है कि अगर माइकल खुद ज़िंदा है तो ग्रेवयार्ड में उसकी जगह किसको दफनाया गया था। पर माइकल बात को घुमाने की कोशिश करता है, जिसमें ट्रेवर को शक होता है और वो फौरन नॉर्थ यैंकटन माइकल की कब्र देखने निकल जाता है। कब्र में ब्रैड को मरा देखकर अब ट्रेवर माइकल पे बिल्कुल भरोसा करना छोड़ देता है और उन दोनों की दोस्ती अब दुश्मनी में बदल जाती है।
और ट्रेवर वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद वहाँ चाइनीज़ गैंगस्टर जो ट्रेवर के दुश्मन होते हैं, वहाँ पहुँच जाते हैं और माइकल को किडनैप कर लेते हैं। ये सोच के कि ट्रेवर माइकल की जान बचाने के लिए उनकी बात ज़रूर मानेगा, पर ट्रेवर को माइकल की जान से अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन फ्रैंकलिन को माइकल की जान से फ़र्क पड़ता है और फ्रैंकलिन का माइकल से कांटेक्ट ना हो पाने पर फ्रैंकलिन लेस्टर से माइकल की लोकेशन को ट्रैक करने के लिए कहता है और माइकल की जान चाइनीज़ गैंगस्टर को मार के बचा लेता है। दूसरी तरफ़ एफआईबी एजेंट हेंस की परेशानी बढ़ती जा रही है क्योंकि एफआईबी को अब हेंस पर शक होने लगता है, जिसके लिए वो माइकल फ्रैंकलिन और ट्रेवर से लास्ट टाइम हेल्प करने को कहता है। हेंस माइकल को एफआईबी हेडक्वार्टर घुसने में मदद करता है ताकि माइकल उसका सारा रिकॉर्ड क्लियर कर सके। पर माइकल अपने आप से एफआईबी का कंट्रोल खत्म करने के लिए अपना पिछला सारा रिकॉर्ड डिलीट कर देता है और सक्सेसफुली वहाँ से भाग जाता है। माइकल के अपने खुद का रिकॉर्ड डिलीट कर देने पर एजेंट हेंस माइकल को अकेले में मिलने बुलाता है और गुस्से में माइकल को मारना चाहता है। पर एट राइट टाइम वहाँ एफआईबी टीम पहुँच जाती है, जिसके बाद मैरी वेदर फोर्स भी वहाँ आ जाती है और एक बहुत बड़ा शूट आउट शुरू हो जाता है। पर शूट आउट से माइकल की जान बचाने के लिए एन मौके पर ट्रेवर वहाँ पहुँच जाता है और माइकल की जान बचा लेता है और कहता है कि माइकल को सिर्फ़ वही मार सकता है। और वहाँ से बच के निकलने के बाद दोनों अपने बिग प्लान यूनियन डिपॉजिटरी को लूटने पर काम करने लगते हैं, पर सिर्फ़ दोस्त रहकर नहीं, एक पार्टनर रहकर। और वो अपने इस प्लान पर काम करने ही वाले होते हैं कि एक और बड़ी प्रॉब्लम उनके सामने आ जाती है, जिसमें उन्हें फ्रैंकलिन के खास दोस्त लमार को उसकी राइवलरी गैंग से बचाने ब्लेन काउंटी जाना पड़ता है। लमार को बचाने के बाद तीनों वापस लॉस सैंटोस आ जाते हैं, जिसके बाद Lester Union depository robbery plan करता है और एलएसपीडी और मैरी वेदर से टफ फाइट के बाद सब मिलकर 24 करोड़ गोल्ड को चुरा लेते हैं, जिसके बाद सब कुछ सही चल रहा होता है, लेकिन सिर्फ़ तब तक जब तक वेस्टर्न फ्रैंकलिन के घर नहीं आता और वेस्टर्न फ्रैंकलिन को माइकल को मारने को कहता है, जबकि एफआईबी चाहती है कि फ्रैंकलिन ट्रेवर को मार दे। फ्रैंकलिन के पास दो चॉइस थी कि वो माइकल को मार दे या फिर ट्रेवर को मार दे। पर फ्रैंकलिन एक सुसाइड मिशन चूज़ करता है, जिसमें तीनों मिलकर अपने दुश्मनों का सामना करते हैं, जिसमें ट्रेवर माइकल के दुश्मन एफआईबी एजेंट स्टीव हेन्स को मार डालता है और फ्रैंकलिन ट्रेवर के दुश्मन चाइनीज़ गैंगस्टर लीडर को मारता है और माइकल फ्रैंकलिन के स्ट्रीट गैंग राइवल का सफाया कर देता है। इन सब के बाद तीनों मिलकर वेस्टर्न द बिलियनियर को भी मार देते हैं और डेव नॉर्टन, जिसने पहले माइकल के रिकॉर्ड क्लियर किए थे, एक बार फिर से इन तीनों के रिकॉर्ड्स क्लियर।
करने में इनकी।